Loving greetings to every one of you in the name of Jesus Christ of Nazareth.
यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सभी दर्शकों को प्रेमपूर्ण अभिवादन।
Beloved brothers and sisters,
मेरे प्यारे भाइयों और बहनों,
God loves you.
परमेश्वर आपसे प्रेम रखते हैं।
He already loved you and gave His only Son Jesus Christ to us.
उसने आपसे पहले ही प्रेम रखा है और अपने इकलौते पुत्र प्रभु यीशु मसीह को हमारे लिए दे दिया।
Whosoever believe on the Lord Jesus Christ,
जो कोई प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करता है
they will have eternal life.
वो अनंत जीवन प्राप्त करता है।
But we must know who is the Jesus Christ.
लेकिन हमें जानना होगा कि ये प्रभु यीशु मसीह कौन है।
When we know about Him,
जब आप उसके बारे में जानते हैं
then only we may be able to believe Him, receive Him, accept Him, trust Him.
और केवल तभी हम उस पर विश्वास कर पाएँगे, उसे स्वीकार कर पाएँगे, उस पर भरोसा कर पाएँगे।
So knowledge of Jesus Christ is very, very important.
इसलिए यीशु मसीह का ज्ञान होना बहुत बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसलिए यीशु का ज्ञान पाना बहुत ही महत्वपूर्ण बात है।
Beloved, in Jesus Christ
मेरे प्यारे लोगों, प्रभु यीशु मसीह में
dwells all the fullness of Godhead.
परमेश्वरत्व की पूरी भरपूरी परिपूर्णता सदैव वास करती है।
So knowing Him is so, so important for our life.
इसीलिए उसे जानना तो हमारे जीवन के लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण होता है।
Last 2000 years,
पिछले 2000 साल से
Jesus Christ is preached all over the world.
पिछले 2000 साल से प्रभु यीशु मसीह का प्रचार पूरे संसार में हो रहा है, लेकिन
But yet, in the in His fullness, people are not yet known.
लेकिन फिर भी अभी भी उसकी परिपूर्णता लोग अच्छे से नहीं जानते हैं,
Because knowing the Lord Jesus Christ is eternal life.
क्योंकि प्रभु यीशु मसीह को जानना ही अनंत जीवन है।
So that's what we must know.
और इसलिए हमें ये जानना होगा
Who is this Jesus Christ?
कि ये यीशु मसीह कौन है।
All over the world, even today, people are asking questions, who is Jesus Christ?
पूरे संसार में आज भी लोग ये सवाल पूछते हैं कि ये यीशु मसीह कौन है।
Beloved, straight Jesus Christ is God Himself.
मेरे प्रिय लोगों, मैं आपको सीधा बता दूँ कि प्रभु यीशु मसीह स्वयं परमेश्वर हैं।
He is God Himself.
वो स्वयं परमेश्वर हैं, कोई संदेह नहीं है, कोई संदेह नहीं है।
No doubt. No doubt. We must know.
हमें ये जानना होगा।
How can you know? It's all there in the Bible.
आप इसे कैसे जान सकते हैं? ये सब बाइबल में बताया गया है।
And read Isaiah chapter 45,
यशायाह अध्याय 45 से हम पढ़ते हैं,
verse 22.
वचन 22 हम पढ़ते हैं।
It says like this.
ये इस तरह से कहता है, आइए इस वचन को सुनते हैं।
We'll hear that word.
Look to me and be saved, all you ends of the earth, for I am God and there is no other.
Look to me, all you ends of the earth, and be saved. I am God, there is no other.
हे पृथ्वी के दूर दूर के देश के रहने वालों, तुम मेरी ओर फिरो और उद्धार पाओ, क्योंकि मैं ही परमेश्वर हूँ और दूसरा कोई और नहीं है।
Look to me.
मेरी ओर देखो।
Who is speaking?
कौन कह रहा है?
God Himself.
स्वयं परमेश्वर ये कह रहे हैं।
And He says, You look to me and be saved, all you ends of the earth.
वो कहते हैं, मेरी ओर फिरो, मेरी ओर देखो और उद्धार पाओ, हे पृथ्वी के देश देश के लोगों, मेरी ओर फिरो।
He's telling about me.
वो मेरे बारे में कह रहे हैं।
Verse 23 says,
वचन 23 कहता है, I have sworn by myself,
I have sworn by myself,
the word has gone out of my mouth
the word has gone out of my mouth in righteousness, it shall not return.
in righteousness and shall not return, that to me every knee shall bow,
That to me every knee shall bow,
every tongue shall take an oath,
Take an oath.
every tongue shall can take an oath.
he shall say.
See, my beloved,
देखिए, परमेश्वर का वचन कहता है, मैंने अपनी ही शपथ खाई, धर्म के अनुसार मेरे मुख से ये वचन निकला है और वो नहीं टलेगा। प्रत्येक घुटना मेरे सम्मुख झुकेगा और प्रत्येक के मुख से मेरी ही शपथ खाई जाएगी। लोग मेरे विषय में कहेंगे, केवल यहोवा ही में धर्म और शक्ति है, उसी के पास लोग आएँगे।
beloved,
मेरे प्रिय लोगों,
here it says, what I wanted to bring it here
यहां पर यह कहता है, मैं यहां पर आपको यही तो बताना चाहता हूं,
is, look to me, all you ends of the earth, and be saved. I am God. Besides me, no other.
हे पृथ्वी के दूर दूर के देश के रहने वालों, तुम मेरी ओर फिरो और उद्धार पाओ, क्योंकि मैं ही परमेश्वर हूं और दूसरा कोई और नहीं है।
I am God.
मैं परमेश्वर हूं, मैं
I am God.
నేనే దేవుడను,
परमेश्वर हूं, तुम
You look to me.
నా వైపు చూడండి.
मेरी ओर देखो।
Then he says,
फिर
ఆ తర్వాత
the word has gone out of my mouth.
वो कहता है, फिर परमेश्वर आगे ये कहते हैं कि वचन मेरे मुख से निकला है,
The word has gone out of my mouth
वचन मेरे मुख से निकल चुका है,
as a oath.
एक शपथ के रूप में निकल चुका है।
To me, every knee shall bow.
मेरे लिए हर एक घुटना टिकेगा, ये मेरे मुख से निकल चुका है।
To me,
मेरे लिए
every knee shall bow.
हर एक घुटना टिकेगा
Every tongue shall take a oath.
और हर एक मुख से मेरी ही शपथ खाई जाएगी।
Now we come to Philippians chapter 2,
अब आइए फिलिप्पियों दो में चलते हैं,
verse 9 and 10.
वचन नौ और दस।
Here it says,
Therefore, God also has highly exalted him
God also has highly exalted him
and given him the name
and given him a name
which is above every name.
which is above every name. God also exalted him and given him a name. That name is above every name.
ये कहता है, इस कारण परमेश्वर ने उसको अति महान भी किया और उसको वो नाम दिया जो सब नामों में श्रेष्ठ है। उसको ऐसा नाम दिया जो सब नामों में श्रेष्ठ है। इस तरह से ये हमें बताता है, ये वचन ये कहता है।
Here it says, God has given a name.
यहाँ पर ये कहता है,
That name is Jesus Christ.
परमेश्वर ने एक नाम दिया और वो नाम यीशु मसीह है।
The, wo- the word 10 says, at the name of Jesus,
वचन दस कहता है कि यीशु मसीह के नाम में
every knee should bow, those in heaven, on earth, and under the earth.
कि जो स्वर्ग में और पृथ्वी पर और पृथ्वी के नीचे हैं वे सब यीशु के नाम पर घुटने टेके, ये कहता है।
Listen, in Isaiah 45:22 he says,
सुनिए, यशायाह अध्याय पैंतालीस वचन बाईस में कहता है, परमेश्वर ने कहा कि मैं परमेश्वर हूं,
God said, I am God. Look to me and be saved.
तुम मेरी ओर देखो और उद्धार पाओ।
Then he says, to me every knee shall bow.
फिर वो कहते हैं, मेरे सामने हर एक घुटना टिकेगा,
To me every knee shall bow.
मेरे सामने हर घुटना टिकेगा।
Here it says, at the name of Jesus, every knee should bow.
यहां पर यह कहता है कि यीशु मसीह के नाम में हर एक घुटना टिकेगा।
That means this Jesus Christ, who is he?
इसका मतलब है ये यीशु मसीह, ये कौन है?
Who is he? He is the same Almighty God
ये कौन है? ये वही है, ये सर्वशक्तिमान परमेश्वर हैं
saying, saying to the world, all the ends of the earth, look to me, I am God.
जो संसार से कहते हैं, हे संसार के कोने कोने, तुम मेरी ओर देखो, मैं परमेश्वर हूं।
Here it says, Jesus, at the name of Jesus, every knee should bow.
यहां पर यह कहता है, Yeshu, यीशु के नाम में हर एक घुटना टिकेगा।
Those in heaven, earth, under the earth.
जो स्वर्ग में है, जो पृथ्वी पर है और जो पृथ्वी के नीचे है, वो घुटने टिकेंगे।
And there he said, the word has gone out of my mouth.
और फिर आगे कहते हैं कि वचन मेरे मुंह से निकल चुका है, मेरे लिए
To me, every knee
हर एक घुटना टिकेगा।
Who is that me?
ये घुटने कौन हैं? ये घुटने किसके हैं?
Here it says Jesus.
यीशु मसीह ने कहा।
That means who is Jesus Christ?
यानी यीशु मसीह कौन है?
Beloved God Himself.
वो तो स्वयं परमेश्वर हैं।
No doubt.
इसमें कोई संदेह नहीं है।
When, when a person looks to Jesus,
जब कोई यीशु की ओर देखता है वो उद्धार पाएगा।
he will be saved. Look to me and be saved.
मेरी ओर देखकर उद्धार पाओ।
What is why he says to look to me?
वो मेरी ओर देखो ऐसे क्यों कहते हैं?
On the cross of Calvary.
कलवरी के क्रूस पर,
On the cross of Calvary.
कलवरी के क्रूस पर
He was nailed on the cross,
वो क्रूस पर जड़े गए,
crucified on the cross.
वो क्रूस पर चढ़ाए गए।
All the people, all the people, those who look to him,
जिन सब लोगों ने उसकी ओर देखा
they will be saved.
वो उद्धार पाएँगे।
Point is, who is there on the cross?
बात ये है, क्रूस पर कौन है?
My beloved, Jesus Christ.
मेरे प्रिय लोगों, यीशु मसीह हैं।
He is God.
वही स्वयं परमेश्वर हैं।
We must know that.
हमें ये जानना होगा, हमें ये समझना होगा।
We have to understand. And one more word than Isaiah says,
यशायाह में एक और वचन ये कहता है,
Isaiah chapter 6,
यशायाह अध्याय 6
verse 1 to 3.
वचन 1 से 3।
Here it says like this.
In the year that King Uzziah died,
The, the year King Uzziah died,
I saw the Lord sitting on the throne,
I saw the Lord sitting on a throne, high and lifted up.
high and lifted up, and the rain of his robe filled the temple.
Reign of the robe filled the temple.
Above him stood seraphim.
Seraphim,
Each one had six wings.
six wings.
With two he covered his face,
Two he covered his face,
with two he covered his feet, and with two he flew.
two covered his feet, two he flew.
And one cried to another and said,
One cried to another and says,
Holy, holy, holy
Holy, holy, holy,
is the Lord of hosts.
Lord of hosts,
The whole earth is full of his glory.
whole earth is full of his glory.
And the posts of the door were shaken by the voice of him who cried out, and the house was filled with smoke. देखिए ये वचन कहता है, जिस वर्ष उज्जिया राजा मरा, मैंने प्रभु को बहुत ही ऊँचे सिंहासन पर विराजमान देखा और उसके वस्त्र के घेर से मंदिर भर गया। उससे ऊँचे पर साराप दिखाई दिए, उनके छह छह पंख थे, दो पंखों से वे अपने मुँह को ढांपे थे और दो से अपने पाँवों को और दो से उड़ रहे थे। वे एक दूसरे से पुकार पुकार कर कह रहे थे, सेनाओं का यहोवा पवित्र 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 है, सारी पृथ्वी उसके तेज से भरपूर है। और पुकारने वाले के शब्द से डेवड़ियों की नींव डोल उठी और भवन धुएँ से भर गया। इस तरह से ये वचन हमें यहाँ पर बताता है।
Beloved, here Isaiah saw the Lord
मेरे प्रिय लोगों, यहाँ यशायाह ने प्रभु को देखा
sitting on a high and lifted throne.
जो एक ऊँचे सिंहासन के ऊपर विराजमान थे। प्रभु वहाँ विराजमान थे।
He was seated on the high and exalted throne.
वो तो बहुत ही ऊँचे सिंहासन पर विराजमान थे।
There, there are cherubims were there. They are all surrounding and calling, holy, holy, holy.
वहाँ पर बहुत से साराप थे, वो उसे घेरे हुए थे और कह रहे थे, पवित्र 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 सेनाओं का यहोवा परमेश्वर।
Holy, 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 holy.
पवित्र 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 पवित्र।
My beloved, he saw God seated on the throne.
मेरे प्रिय लोगों, उसने परमेश्वर को सिंहासन पर विराजमान देखा।
The same Isaiah, he saw Jesus.
वही यशायाह, उसने यीशु को देखा।
He saw the same God on the cross.
उसने क्रूस पर उसी परमेश्वर को देखा।
Then when he saw the condition of God,
और जब उसने परमेश्वर की दशा को देखा,
when he saw the condition of cross,
जब उसने क्रूस की उस दशा को देखा,
Jesus crucified, he was astonished.
यीशु क्रूस पर चढ़े हैं, तो वो चकित हो गया, तो वो चकित हो गया।
Oh God, how can it be?
हे परमेश्वर, ये कैसे हो सकता है?
I saw you on high and exalted throne,
मैंने आपको ऊँचे सिंहासन पर विराजमान देखा,
but now I am seeing you on the cross,
लेकिन अब आपको क्रूस पर देख रहा हूँ,
which is going to happen after many years.
जो कि कई साल के बाद में होने वाला था।
If I go and tell the world,
यदि मैं जाकर संसार को बताऊँ, अगर मैं बताऊँ
if I tell, both are the same.
कि ये दोनों तो एक ही हैं,
Isaiah 53 1 says,
यशायाह तिरपन एक कहता है,
he said, who will be, believe my report?
तो वो कहता है मेरी खबर पर कौन विश्वास करेगा?
If I go and tell the world,
अगर मैं जाकर संसार को बताऊँ
will the one who is seated on the throne,
कि जो सिंहासन पर बैठा हुआ है,
high and exalted throne,
जो ऊँचे सिंहासन पर विराजमान है,
he is the same one is crucified on the cross.
ये तो वही है जो क्रूस के ऊपर चढ़ाया गया है।
There is no beauty here.
यहाँ पर कोई सुंदरता नहीं है,
There is no beauty to desire
यहाँ पर उसकी मनसा करने के लिए कोई भी सुंदरता नहीं है।
in this condition.
इस दशा में
If I say this is God Almighty who is seated on the throne,
अगर मैं कहूँ कि यह सर्वशक्तिमान परमेश्वर है जो सिंहासन के ऊपर में विराजमान है, तो कौन विश्वास करेगा?
who will believe? Who will believe my report?
कौन मेरी खबर पर विश्वास करेगा?
My beloved, do you know who is this Jesus?
मेरे प्रिय लोगों, क्या आप जानते हैं ये यीशु कौन है?
How many people know about
कितने लोग इसके बारे में जानते हैं?
Know it today.
आज इसे जान लीजिए।
The same God who is seated holy, holy, holy God, seated on the high and exalted throne, now today you are seeing him on the cross.
वही परमेश्वर जिसे महान सिंहासन पर ऊँचे पर विराजमान देख रहे हैं, वही है जो क्रूस पर चढ़ाया गया। ये वही प्रभु है जो क्रूस पर चढ़ाए गए हैं।
Now the question, who is this Jesus Christ?
अब सवाल ये है, ये यीशु मसीह कौन है?
Question. What is the answer?
सवाल है, इसका उत्तर क्या है?
He is God of gods, Lord of lords, who is there on the throne.
वो ईश्वरों के परमेश्वर हैं, वो प्रभुओं के प्रभु हैं जो सिंहासन पर हैं,
But he was crucified On the cross, came as a man.
लेकिन क्रूस पर चढ़ाए गए थे। वो मनुष्य के रूप में आए।
Why he has to do like this?
उसे ये ऐसा क्यों करना पड़ा?
Because for our transgression, for our iniquity, for our sin, he came, he suffered, he was he himself crucified,
क्योंकि हमारे अपराधों के कारण किया, हमारे अधर्मों के लिए, हमारे पापों के लिए वो यहाँ पर आए। उसने दुख उठाया और उसने क्रूस को सह लिया, उसने अपने आप को दे दिया।
he offered himself. That means God Almighty humbled himself, he became obedient to the point of death
इसका मतलब है सर्वशक्तिमान परमेश्वर उसने खुद को नम्र किया और मृत्यु तक आज्ञाकारी रहे,
for my sake and your sake,
मेरे लिए और आपके लिए,
for the people of the world.
संसार के लोगों के लिए
He himself sacrificed on the cross.
उसने खुद को क्रूस पर बलिदान कर दिया।
Who is he?
वो कौन है?
Now the question, who is this Jesus?
अब सवाल यह है कि यीशु कौन है?
What answer you'll give?
तो आप क्या जवाब देंगे?
Who can this be?
ये कौन हो सकते हैं?
He is God Himself.
वही तो स्वयं परमेश्वर हैं।
My beloved, understanding is very important.
मेरे प्रिय लोगों, इसे समझना बहुत ही महत्वपूर्ण है।
Jesus is not ordinary.
यीशु कोई साधारण नहीं है।
That's why when you look at Jesus on the cross,
इसलिए जब आप क्रूस पर यीशु मसीह को देखते हैं,
how much God has loved us is demonstrated in that.
परमेश्वर ने हमसे कितना प्रेम रखा ये इसमें प्रकट करके दिखाया गया है।
And one more description is given.
एक और विवरण दिया गया है
Uh, Philippians chapter 2,
फिलिपियो अध्याय दो में।
verse 6 says, he says,
वचन छह कहता है, ये वचन कहता है, being in the form of God
is being in the form of God.
did not consider it to be a robbery to be equal with God.
See, my beloved, here it says, he, though he is God,
यहां पर यह कहता है कि परमेश्वर होकर भी
he did not consider to be equal with God.
परमेश्वर के तुल्य होने को अपने वश में रखने की वस्तु न समझा,
What he did? He humbled himself.
परंतु अपने आप को शून्य कर दिया
He took a form of a servant
और दास का स्वरूप धारण किया
and he has appeared in the form or likeness of a man.
और मनुष्य की समानता में हो गया
He has, he has found in the fashion of a man.
और वो मनुष्य के जैसे बन गए
He was become, he was obedient to the point of death.
और मृत्यु तक आज्ञाकारी रहे
Even he was so obedient to the point of the death on the cross.
అప్పగించుకున్నాడు.
और यहां तक कि मृत्यु यानी क्रूस की मृत्यु भी सह ली, ये वचन कहता है।
That means he humbled so much.
इसका मतलब खुद को इतना नम्र किया।
Who is there?
ये कौन है?
Jesus Christ.
यीशु मसीह।
Who is originally?
ये असल में कौन है?
God Himself.
स्वयं परमेश्वर हैं।
What do you say?
आप क्या कहेंगे?
Who do you say?
आप किसे कहेंगे कि यीशु कौन है?
Who is Jesus Christ? Knowing Him is eternal life.
उसे जानना अनंत जीवन है, यही अनंत जीवन है।
Is eternal Life. My beloved, so important to know.
मेरे प्रिय लोगों, ये जानना बहुत ही महत्वपूर्ण है।
But some people say, but why then people, he is called the Son of God?
लेकिन कुछ लोग कहते हैं, क्यों उसे परमेश्वर का पुत्र कहा गया है?
Why people are calling son of, saying Son of God?
क्यों लोग कहते हैं कि ये तो परमेश्वर का पुत्र है? ये ऐसा क्यों कहते हैं?
Why he is called?
ऐसा क्यों कहा गया है?
Bible say, Luke chapter 1, verse 31, 32.
बाइबल कहती है, लूका अध्याय एक वचन इकतीस और वचन बत्तीस देखते हैं। And behold you will conceive in your womb,
The angel comes and appears to Mary,
स्वर्गदूत मरियम के पास में आकर प्रकट होता है और वो कहता है, मरियम तू गर्भवती होगी
and he says, Mary, you are going to conceive and bring forth the son.
और तू बेटे को जन्म देगी और तू उसका नाम यीशु रखना, वो महान होगा
You call his name Jesus. He will be great. And he will be called the Son of the Highest.
और उसे परम प्रधान का पुत्र कहा जाएगा।
Beloved, listen, he will be called the Son of the...
प्रिय लोगों, ये कहता है और परम प्रधान का पुत्र कहलाएगा।
And verse 35 says,
और वचन पैंतीस कहता है
the Holy Spirit will come upon you.
कि पवित्र आत्मा तुझ पर आएगा
The power of the Most High shall overshadow you.
और परम प्रधान की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी। इस तरह से ये वचन बताता है।
The one who will be born is holy.
इसलिए वो पवित्र जो उत्पन्न होने वाला है
He will be called Son of God.
परमेश्वर का पुत्र कहलाएगा।
My beloved, why he is called Son of God?
मेरे प्रिय लोगों, उसे परमेश्वर का पुत्र क्यों कहा गया है?
Why, who is he?
वो कौन है?
But here it says he called Son of God.
यहां पर यह कहता है कि उसे परमेश्वर का पुत्र कहा जाएगा।
Then who is the Son of God?
तो परमेश्वर का पुत्र कौन है?
Beloved, Luke chapter 3:38 says,
प्रिय लोगों, लूका तीन अड़तीस कहता है,
Adam was the Son of God.
आदम परमेश्वर का पुत्र था।
Adam, Son of God.
आदम परमेश्वर का पुत्र था।
Jesus is called the Son of God.
यीशु को परमेश्वर का पुत्र कहा जाएगा?
Why he is called Son of God?
उसे परमेश्वर का पुत्र क्यों कहा जाएगा?
Because the Adam, son of God, disobeyed God, and he death penalty came upon him.
क्योंकि आदम जो कि परमेश्वर का पुत्र है, उसने परमेश्वर की आज्ञा भंग की और उस पर मृत्यु दंड आया।
Adam, son of God, he committed crime, he disobeyed.
आदम परमेश्वर का पुत्र, उसने अपराध किया, उसने आज्ञा भंग की
Death penalty came upon him.
और उस पर मृत्यु दंड आ गया।
But God, what he did?
लेकिन परमेश्वर ने उसने क्या किया?
According to law, Adam should die.
व्यवस्था के अनुसार आदम को तो मरना था।
God's love towards Adam,
आदम के लिए परमेश्वर का जो प्रेम था, वो कहता है तुम्हें मरना नहीं पड़ेगा।
I say, you should not die. See, one side is law should be fulfilled.
एक तरफ व्यवस्था पूरी की जानी थी,
Other side, love also should be there.
लेकिन दूसरी ओर प्रेम भी होना था।
Law should be fulfilled.
व्यवस्था पूरी की जानी थी
And love also should be fulfilled.
और प्रेम भी पूरा होना था।
What God did?
परमेश्वर ने क्या किया?
God came as a man.
परमेश्वर मनुष्य के रूप में आए।
His name is Jesus.
उसका नाम यीशु है।
He's called Son of God.
उसे परमेश्वर का पुत्र कहा गया।
Why he is called Son of God?
परमेश्वर का पुत्र क्यों कहा गया?
God cannot die in the place of his son Adam.
परमेश्वर अपने पुत्र आदम की जगह पर नहीं मर सकते थे, इसीलिए
That's why he has to come as a son.
उसे पुत्र के रूप में आना पड़ा।
He came as a son, called Son of God.
वो पुत्र के रूप में आए, परमेश्वर का पुत्र कहलाए।
He came so that he can be a substitute for Adam.
वो आए ताकि वो आदम के बदले में हो सके, आदम की जगह वो ले सके,
He will be a substitute.
ताकि वो आदम के बदले में हो जाए।
Who has to die?
किसे मरना पड़ेगा?
Son of God.
परमेश्वर के पुत्र को।
According to law, Son of God has to die.
व्यवस्था के अनुसार परमेश्वर के पुत्र को मरना पड़ेगा।
What God did? He came as man called Son of God.
परमेश्वर ने क्या किया? वो परमेश्वर का पुत्र कहलाए जाने वाले मनुष्य के रूप में आए। वो परमेश्वर के पुत्र के रूप में आए।
He born without sin.
वो बिना पाप के जन्मे, वो मर गए
He died in place of his son.
अपने पुत्र की जगह पर।
According to law, Son of God should die.
व्यवस्था के अनुसार परमेश्वर के पुत्र को मरना था।
Son of God Jesus died.
परमेश्वर के पुत्र यीशु मरे, उसके लिए दाम चुकाया और उसके लिए दाम चुका दिया।
Paid for it. Cleared for it. Who is that Jesus Christ?
ये यीशु मसीह कौन है?
What Adam has to say now?
अब आदम को क्या कहना है?
Who died in place of Adam?
वो आदम की जगह पर कौन मरा?
His own father.
उसका खुद का पिता मरा, उसका पिता।
Own father. Beloved, understand this.
प्रिय लोगों, इस बात को समझिए, क्रूस पर जो मरे प्रभु यीशु मसीह, ये सामान्य नहीं थे।
On the cross, the one died. The Lord Jesus Christ is not ordinary. He is a God Himself personally came and paid for.
ये तो स्वयं परमेश्वर व्यक्तिगत रूप में आकर दाम चुकाते हैं,
Because when God Himself die,
क्योंकि जब स्वयं परमेश्वर मर गए
it will not go, law will not accept that.
तो व्यवस्था उसे स्वीकार नहीं करेगी।
But called Son of God and died.
लेकिन जब परमेश्वर का पुत्र मर जाए,
See, see the plan of God.
परमेश्वर की योजना देखिए, उसने हमसे कितना प्रेम रखा।
How much He loved us. Do you know who is He?
क्या आप जानते हैं वो कौन है?
When you believe, when you say, Jesus, you are not ordinary.
जब आप विश्वास करते हैं, जब आप कहते हैं Yeshu, आप साधारण नहीं हैं, आप सर्वशक्तिमान परमेश्वर हैं, मेरे स्वर्गीय पिता हैं, मेरे अनंत काल के पिता हैं, अनंत काल के पिता हैं,
You are the Almighty God, my Heavenly Father, my eternal Father, everlasting Father, creator Creator of the whole universe.
सारे संसार के सृष्टिकर्ता है।
You came and died in my place.
आप मेरी जगह पर मर गए।
How much you loved me, Father.
आपने मुझसे कितना प्रेम किया पिता।
When you recognize, when you know this, who is this Jesus?
जब आप पहचान लेते हैं, जब आप इसे जानते हैं कि ये यीशु कौन है, मेरे प्रिय लोगों, हम शांत नहीं रह सकते हैं,
My beloved, we can't keep quiet except to love Him.
बस उससे प्रेम कर सकते हैं।
Love Him.
उससे प्रेम कीजिए, अपना जीवन उसे अर्पण कर दीजिए।
Give our life to Him. Know it today.
आज ही से जान लीजिए।
That's why believe on the Lord Jesus Christ.
इसलिए प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास कीजिए।
Believe what?
क्या विश्वास करना है?
You believe Jesus Christ Himself is God.
आप विश्वास करते हैं
Believe that.
कि यीशु मसीह स्वयं परमेश्वर है, ये विश्वास कीजिए।
John chapter 8, 24 says clearly,
यूहन्ना अध्याय आठ वचन चौबीस स्पष्ट रूप में कहता है,
if you do not believe that I am He, you will die in your sin.
यदि तुम विश्वास नहीं करते हो कि मैं वही हूँ तो तुम अपने पाप में मर जाओगे।
That means the one who died on the cross,
इसका मतलब जो क्रूस पर मरा प्रभु यीशु मसीह,
the Lord Jesus Christ. If a man doesn't believe that He is God,
अगर मनुष्य विश्वास नहीं करता कि वो परमेश्वर है तो ये मनुष्य पाप में ही मर जाएगा।
this man may die in sin. That's what the word says like.
वचन इसी तरह से कहता है, इसे पहचान ले,
Recognize Him. Beloved, recognize Jesus.
यीशु मसीह को पहचान लीजिए, वो परमेश्वर है, सब प्राणियों के परमेश्वर हैं, सबके परमेश्वर हैं।
He is God, God of all flesh, God of all flesh. When you believe and receive, you, you can experience the love of the Father.
जब आप विश्वास करके स्वीकार करते हैं तो आप पिता के प्रेम का अनुभव कर सकते हैं।
Today is your day.
आज आपका दिन है, आप निर्णय लीजिए, उसे समझ लीजिए और हमेशा के लिए जीवित रहिए, हमेशा के लिए जीवित रहिए।
Take a decision. Try to understand Him. Live forever. Live forever. Have this eternal life.
ये अनंत जीवन पाइए, उसे जानना अनंत जीवन है।
Knowing Him is eternal life. May the Lord richly bless you.
प्रभु आपको बहुतायत से आशीष दे।
Take one word, open the mouth and say to Him,
बस अपना मुंह खोलकर उसे कहिए, प्रभु यीशु,
Lord Jesus, you are mighty God.
आप सर्वसामर्थी परमेश्वर हैं,
You are my everlasting Father.
आप मेरे अनंत काल के पिता हैं, आप ही सर्वशक्तिमान परमेश्वर हैं, आप मेरे पिता हैं, आप क्रूस पर मर गए
You are Almighty God. You are my Father. You died on the cross for, for my sake.
मेरे लिए।
I believe.
मैं विश्वास करता हूं, मैं विश्वास करता हूं, मैं विश्वास करता हूं आप मेरे प्रभु हैं, यीशु के नाम में।
I believe you are my Lord. In Jesus' name, amen.
आमेन, आमेन।
Amen.